टूटे हुए चाय के कप और टूटी हुई लोहे की छलनी से क्या बना सकते हैं गार्डन के लिए देख। नमस्ते फ्रेंड्स, देखिए ये चाय के कप है, इनके नाकू जो होते हैं वो टूट गए हैं, कुछ ऊपर से टूट गए हैं। सबसे पहले हम इनमें करेंगे छेद। छेद करने के लिए आपको भगोने में पानी रख के उसको कप उसमें रख के ऐसे पेचकस की हेल्प से आप छेद कर सकते हैं। अब हम इनमें लगाएंगे प्लांट। तो जो छोटे-छोटे कप होते हैं चाय के, उनको आप फेंके नहीं, अगर टूट जाते हैं। जैसे कई बार क्या होता है, कॉफ़ी के भी मग होते हैं, जैसे मेरे बड़े वाले ये हैं, इनका यूज़ मैंने प्लांटर के रूप में ही किया है। तो देखो इनमें आप स्नेक प्लांट लगा सकते हैं, आप पर्पल हार्ट लगा सकते हैं, मनी प्लांट लगा सकते हैं, जेड प्लांट लगा सकते हैं, बहुत सारे पौधे लगा सकते हैं। मैं कौन-कौन से लगा रही हूँ आप देखते रहना। देखिए एक में तो मैंने ये स्नेक प्लांट लगाया है, ये मैंने कटिंग से ही ग्रो किया था। देखिए आपको दिख भी रही होगी साइड में कटिंग, और उसके साथ में छोटा सा बेबी प्लांट निकला है। तो एक में तो मैंने ये लगा दिया और एक में लगाऊंगी ये बास्केट प्लांट। तो ये भी छोटा सा कटिंग से लग जाता है, तो आराम से कप में चल जाएगा। और इसके साइड में से और छोटी-छोटी टहनियाँ निकल आएंगी, तो हम इसको बड़े पॉट में भी लगा सकते हैं। देखिए ये जो मेरे कप है ये बिल्कुल ही छोटे-छोटे हैं और इनमें ये प्लांट मैं लगा रही हूँ क्योंकि मेरे को पता है ये इनमें आराम से लग जाते हैं। तो छोटे-छोटे अगर DIY करने हैं छोटे-छोटे कप के, आप कुछ भी DIY करो और इनमें पौधा ऐसे लगा लो। तो पौधे लगाने की तो टेंशन है ही नहीं, क्योंकि छोटी-छोटी कटिंग से छोटे-छोटे कप में लग जाते हैं। देखिए मैं एक में मैंने बड़े वाले में जेड प्लांट लगा दिया है और इसमें मैं अपना ये रियो का प्लांट लगा रही हूँ। तो देखिए ऐसे छोटे-छोटे आप कप में लगा सकते हैं। ये जो कॉफ़ी मग होते हैं ये तो और भी बड़े होते हैं, जैसे ये वाला साइज है इतने बड़े होते हैं। और जो चाय के कप हैं उनमें भी आप लगा सकते हैं पौधे। तो देखिए ये भी छोटा सा ही पॉट है, नर्सरी वाला जो पॉट होता है वो। और ये वाला देखो आप, छोटी सी बोतल में ही मैंने स्नेक प्लांट लगाया हुआ है, कितना हेल्दी है और छोटा सा कटिंग से ही लगाया था, अभी तक चल चला हुआ है। तो देखिए मैंने पर्पल हार्ट लगा दिया, सभी में प्लांट लगा दिए। तो आप टूटे हुए कप में ऐसे लगा सकते हैं। अब हम छलनी का यूज करेंगे। देखिए मैंने टूटी हुई छलनी ही ली है, ये बेकार छलनी है। और देखिए इसमें मैंने ऐसे ये अपना हथौड़ी की हेल्प से ही ऐसे तीन छेद करने हैं। देखिए थोड़ा सा आपको आराम से इसमें छेद करना है। तो ऐसे छेद करने के बाद आपको तीन लेनी है रस्सियाँ। तो देखिए हम इसका हैंगिंग प्लांटर ही बनाएंगे, कौन सा पौधा लगाएंगे दिखाएंगे। तो देखिए ऐसे ये जो रस्सियाँ हैं, मजबूत सी रस्सियाँ आपको लेनी है। तो ऐसे आप इनको तीनों तरफ से ऐसे छेद में से निकाल के और इनको ऐसे बांध दें, और बांधने के बाद तीनों रस्सियों को ऐसे मिला के आप इनको हैंगिंग प्लांटर बना सकते हैं। देखिए अब इसमें पौधा लगाना कैसे है वो भी बताऊंगी फ्रेंड्स। आपको सीधा पौधा नहीं लगाना है, मिट्टी भरने से पहले आपको एक थैली बिछानी है, क्योंकि इसमें है छेद छलनी में। तो इस छलनी को बिना पेंट करे ही हम यूज कर सकते हैं, क्योंकि जब इसमें पौधा लगाएंगे तो हमारी जो छलनी है वो दिखेगी भी नहीं और बहुत ही घनी हो जाएगी।
देखिए मिट्टी भर के मैंने इसमें बीच में तो मनी प्लांट लगाना है, यानी मैं दो पौधे इसमें लगा रही हूँ और बहुत ही घनी हमारी ये जो हैंगिंग प्लांटर बनेगा वो बहुत ही प्यारा बनेगा। ये जो मनी प्लांट है ये मैंने पहले पानी में कटिंग से ग्रो किए थे और पानी में से निकाल के मैं इसमें लगा रही हूँ तो आराम से ये लग जाते हैं, टाइम नहीं लगता है। अभी इसके साइड में हम लगा देंगे पर्पल हार्ट, तो पर्पल हार्ट की कटिंग अभी आप लगा सकते हैं। देखिए पर्पल हार्ट लगाने के बाद ये बहुत ही घनी हमारी हैंगिंग प्लांटर बन जाएगा। देखिए कितना प्यारा लग रहा है। आप गार्डन में इसको कहीं पे भी हैंग कर सकते हैं, आराम से आपका एक साल डेढ़ साल तक ये अपने गार्डन से जाएगा नहीं। तो ऐसे आप फ्री में प्लांटर्स बना के अपनी गार्डनिंग कर सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। Thank you.